अस्सलाम वालेकुम और welcome to Backbenchers। मैं हूं आपका होस्ट पाकिस्तान का टूटा हुआ दिल और मेरे साथ मौजूद हैं ट्रेविस हेड का टूटा हुआ हाथ और इंडिया के टूटे हुए सपने। मेंस 2023 वर्ल्ड कप अपने इख्तिताम को पहुंचा है। जैसा कि हम सबको अपने दिल में पता था, आखिर में ऑस्ट्रेलिया ही जीत गया है। uh, मगर सबसे पहले थोड़ा सा हम इंडिया पे हंस लेते हैं। कैसा लग रहा है आपको इंडियन फैंस, आप ये वर्ल्ड कप हार चुके हैं? सबसे पहले तो पाकिस्तानी खिलाड़ियों को आईपीएल से निकाला, उसके बाद जब पाकिस्तान जिला वतन था तो उसको और भी बैनुल अक़वामी क्रिकेट से साइड पे धकेलते रहे। फिर जब वर्ल्ड कप जो सारे बर्रे सगीर में हुआ करता था सिर्फ अपने मुल्क में रखा। उसके बाद जो एशिया कप पाकिस्तान को मिला था वो भी उनसे छीन लिया। उसके बाद वर्ल्ड कप के तमाम मैचेस में किसी और के फैंस को वीज़ा नहीं दिए, हर स्टेडियम में सिर्फ अपने ही फैन ठूस के बैठा दिए, हर पिच अपनी मर्जी से बनवाई, हर मैच बड़े जारहाना अंदाज से जीत रहे थे, इतना कि आखिर में एक स्टेडियम जिसमें लाखों बंदा सिर्फ अपने फैन से भरा हुआ था, जिसका नाम अपने वजीर आजम के नाम पे रखा था, हर बॉलीवुड और टॉलीवुड और बेकम और शेकम सब पहुंचे हुए थे, और इस सब के बावजूद भी इंडिया फाइनल हार चुका है। <laughs> आ, कैसा लग रहा है? <laughs> अरिया, पाकिस्तानी फैंस क्या जवाब देंगे अभी इंडियन फैंस को?
<laughs> बहुत दुख हुआ।
<laughs>
भाई ये हमारा मजाक उड़ा रहे थे, अपनी ट्रॉफी दिखा दे, ये रही हमारी ट्रॉफी, वो भी वही है, हम भी यही है।
बिल्कुल, मेरे हाथ में अभी पाकिस्तान की वर्ल्ड कप है और इंडिया का वर्ल्ड कप, दोनों एग्जिस्ट नहीं करता है। आज ये मगर थोड़ा समझाएं यार कि ऑस्ट्रेलिया का क्या सीन है।
मुझे लग रहा है कि जिस घर में ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स होते हैं ना, वहाँ पे फरिश्ते नहीं आते।
बिल्कुल बिल्कुल
यहाँ पे <laughs> ये कोई थेनोस आर्मी है जो शायद एक ही रियलिटी में हारी है और वो शायद श्रीलंका उनको हरा चुकी है। अब ये कभी भी नहीं हारते। ये कोई शैतानी सुपर पावर्स लेकर आते हैं, इसका इसके अलावा और कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है।
बिल्कुल, ये कोई यकीनी काला काला जादू और और जो गुनाह देने वाली <laughs> चीज़ों का मुजस्सिम है ऑस्ट्रेलिया की टीम। मगर ऑस्ट्रेलिया पे हम थोड़ी देर में आएंगे। एक लफ्ज़ अगर आपने पहले नहीं सुना हो या आप आप बर्गर हैं और आपको नहीं पता इसका क्या मतलब, तो वो है पनौटी। पनौटी का लफ्ज़ जब आप गूगल में सर्च करते हैं तो नरेंद्र मोदी की <laughs> शक्ल आती है सामने। और इनफैक्ट अब ये हालत हो चुकी है कि पिछले दस साल में इंडिया पता नहीं कितने बेतहाशा टूर्नामेंट के सेमीफाइनल और फाइनल हार चुका है, और अब उनके शायकीन को भी समझ आना शुरू हो गया कि गलती किसकी है। और उसके अलावा जब मैच हारी तो ऑफ कोर्स इंडियन क्रिकेटर्स की ज़बरदस्त ट्वीट्स भी हम कैसे भूल सकते हैं। मेरी फेवरेट ट्वीट थी गौतम गंभीर की, जिन्होंने नया डिसाइड नई डेफिनेशन बनाई है कि फाइनल हारने के बावजूद भी कह रहे थे कि हमारी टीम चैंपियंस है। गौतम गंभीर के लिए कौन सा चे का लफ्ज़ हम इस्तेमाल कर सकते हैं। <laughs> खैर, ये तो था इंडिया के साथ जो कुछ भी हुआ और बहुत बुरा हुआ, मगर आ, हम लोग थोड़ा ऑस्ट्रेलिया की तरफ भी नज़र डालते हैं। आ, जैसा कि हमने कहा कि ऑस्ट्रेलिया काला जादू और मुख्तलिफ गुनाह करके जो है शैतान के कंधों पे चढ़ के एक दफ़ छठी दफ़ा वर्ल्ड कप जीत चुका है। आ, मगर उसके अलावा उनकी तबीयत का हमें अंदाज़ा हो गया था रिया कि उनके कप्तान ने कहा कि सबसे ज़्यादा मज़ा इसमें नहीं आता कि आप मैच जीतें, ट्रॉफी जीतें, ग्लोरी हासिल करें। उन्होंने कहा सबसे मज़ा आता है कि क्राउड को चुप करा देना। क्राउड को चुप कराने में ऑस्ट्रेलिया ही क्या सबसे बड़े माहिर है?
ये उल्टी खोपड़ी वाले लोग हैं। <laughs> इन्होंने इसने बोला और इसने सिर्फ चुप नहीं कराया, इसने क्राउड को सुलाया।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
मतलब कोई लाख बंदा मौजूद था और लग रहा था लाइब्रेरी में बैठे हुए, quietest place in the world उस वक्त।
उसके अलावा ये जो आप बात करें इसको थोड़ा सा आगे अगर लेके जाए तो सबसे बुरी चीज़ जो हुई है इस फाइनल में, इसका विनिंग मोमेंट इतना घटिया था मोमेंट था ये।
<laughs> आप विनिंग मोमेंट की बात करें भाई, उन्होंने ट्रॉफी पकड़ाई और फिर उसको अकेला खड़ा कर दिया। मोदी साहब भी चले गए, वो खड़ा हुआ है देख रहा है का है मेरे बंदे का है। Uh, मतलब I think उन्होंने प्लानिंग यही की थी कि इंडिया की टीम आ रही होगी और वो जो भी फायरवर्क्स कांग्रेचुलेशन इंडिया स्पेल कर रहे होंगे, मगर उन्हें फाड़ने का मौका नहीं मिला।
उन्होंने उसके अलावा ड्रोन पे वो ऑस्ट्रेलिया का नाम ही नहीं लिखा था, शायद इंडिया का लगाया हुआ होगा, तो सिर्फ वो लिखा हुआ आ गया चैंपियंस।
आ, हाँ। खैर तो ये तो फाइनल की हमने बात की, मगर इस पूरे टूर्नामेंट में काफ़ी कुछ बातें करने को मिली और थोड़ा उसके ऊपर टूर्नामेंट के ऊपर हम नज़र डालते हैं। तो सबसे पहले तो आप दोनों से मैं पूछूंगा कि इस टूर्नामेंट की सबसे ज़्यादा क्रिंज मोमेंट कौन सी थी?
एक हसन अली की एक वीडियो आई थी बॉब्सी द किंग. देखिए आप भी काम कर चुके हैं, हम सभी काम कर चुके हैं, आपको पता है कोई बॉब्सी द किंग नहीं कहता बॉबी। <laughs> ऐसा कुछ नहीं होता।
बॉबी the king अब कहेंगे शायद लोग। अब फाइनल के बाद मोदी साहब फिर इंडिया के ड्रेसिंग रूम में घुस गए।
अब तो खैर मैं खुद भी कहूँगा।
एक तो उन्होंने शमी को जानबूझ के अपने गले से लगा दिया, मगर शायद उससे भी ज़्यादा क्रिंज वो लम्हा था जब वो <laughs> रोहित और विराट के ऐसे हाथ पकड़े हुए थे। आ,
और जबरदस्ती वो शमी को जा रहे थे कि भाई रोज जरा कोई वो मोमेंट आए जरा।
हाँ हाँ, आंसू आंसू निकालो। मतलब कि मुझे भी दुख हो रहा था बेचारे उन पे कि उन्होंने सिर्फ एक ही सोच से आए थे कि यार आज मैं ट्रॉफी के साथ ये सेल्फी लूंगा और वो करूंगा, फिर एक्सटेम्पोर उन्हें करना पड़ रहा था कि स्पीच दे के हाँ यार हार गए कुछ नहीं हुआ। आ, काफ़ी क्रिंज था। उसके अलावा ये तो आपकी क्रिंज मोमेंट्स हो गई। पाकिस्तानियों के लिए जो ज़्यादा रेलेवेंट अवार्ड्स हैं, दिल टूट्स moment of the tournament, Pakistani या किसी और के लिए भी इस टूर्नामेंट की सबसे ज़्यादा दिल टूट्स मोमेंट कौन सी थी?
सबसे बड़ी तो मेरे ख्याल से वही थी जो अंपायर ने आउट नहीं दिया था एलेक्स वॉफ ने, हम जो आ, पहले भी बात कर रहे थे, क्योंकि मोमेंट ही वही था, वो अगर आउट था तो आप आगे आ जाते, ऑल्दो फ़ायदा कुछ नहीं होता
एलेक्स वॉर्फ वाला। हम्म।
<laughs>
<laughs> लेकिन दिल तो टूटा था, तो हम इसको ऐड कर सकते हैं बिल्कुल दिल टूट मोमेंट में।
अच्छा देखिए, ये तो दिल टूट्स मोमेंट पाकिस्तान का था जो हर टूर्नामेंट में हमारे पास बहुत सारे होते हैं, मगर अरिया मैं कहूँगा कि जो मैक्सवेल ने अफगानिस्तान के साथ किया वो शायद इससे भी बड़ी दिल टूट थी।
वो दिल टूट असल मोमेंट था, क्योंकि जैसे इंडिया मान के बैठा था कि हम वर्ल्ड कप जीत जाएंगे, अफगानिस्तान ने जहाँ साउथ आउट सात आउट कर दिए, दे वर लाइक ओ हम तो जीत जाएंगे, अब पाकिस्तान आगे नहीं जा, उनको इस चीज़ की ज़्यादा खुशी थी कि पाकिस्तान अब आगे नहीं जाएगा।
बड़े वो मतलब देखें कि पहले बेचारे सात मैचेस बड़े करीब से हार चुके थे, उन्होंने पाकिस्तान की धुलाई की इस टूर्नामेंट में, बड़ी बड़ी टीमों को शिकस्त दी, और फिर उनको लग रहा होगा कि यार ये तो ऑस्ट्रेलिया हमारे हाथ में सात विकेटें गिर चुकी है और अगले की टांगे पैर सब कुछ खत्म हो चुके हैं, और उसने तब भी दो सौ बना दिया।
हाँ,
ये हाँ
उनको अंदाज़ा नहीं था ना कि सामने ऑस्ट्रेलियन है।
कसम से मतलब कि ये जो ऑस्ट्रेलिया और मतलब ऑस्ट्रेलिया पे हम चले और तफसील में गुफ्तगू करेंगे, मगर ये आपकी दो दिल टूट मोमेंट थी। उसके अलावा कोई और इस टूर्नामेंट की दिल, ऑब्वियसली मोदी जी की का जो दिल टूटा हुआ है <laughs> उसको भी हमें प्राइज देना चाहिए, मगर वो हम साइड पे रखेंगे। बेस्ट फैन की तरफ आते हैं, आ, आपकी नज़र में इस टूर्नामेंट के बेस्ट फैन या बेस्ट फैन मोमेंट कौन सी थी? आहद।
आई थिंक वो जो फ़ैन था, I think Bangalore में था, जब एक पाकिस्तानी फ़ैन था जिसको बेचारे को कहा था कि आप पाकिस्तान जिंदाबाद नहीं कह, कह,
पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे।
हाँ
कह सकते, मेरा तो हीरो वो था। लेकिन उसके अलावा जो एक सबसे बड़ा हीरो था वो था फाइनल वाले मैच में जो एक प्रो पैलेस्टीनियन फ़ैन एक एंटर हुआ था।
वो नहीं, बेचारे इंडियंस को समझ नहीं आ रहा था कि यार या तो मैच की बात करें वहां भी जलील हो रहे, या फलस्तीन की बात करें।
इवन कि विराट कोहली को भी समझ में नहीं आया था कि मैं इसको हग कर लूँ या मैं इसको जाने दूँ।
चलिए अब ये तो हो गए फैन। पाकिस्तानी की जो एक कैटेगरी जिसमें हमेशा हम जीतने का हमारा अच्छा चांस है वो है बेस्ट कंट्रोवर्सी। बेस्ट कंट्रोवर्सी इस वर्ल्ड कप की क्या थी?
बेस्ट कंट्रोवर्सी के अलावा था क्या इस वर्ल्ड कप में, आप मुझे ये बताएं, या आप बताएंगे इसमें आपकी फेवरेट कौन सी <laughs> आपकी फेवरेट कंट्रोवर्सी कौन सी थी?
<laughs> ये वर्ल्ड कप ही था बेस्ट कंट्रोवर्सी। <laughs> मेरी फेवरेट कंट्रोवर्सी ये थी जिसका मतलब पंच लाइन मैं कहूँगा कंट्रोवर्सी, मगर पीछे से बात चलती आ रही थी कि एक तज्जिया निगार ने टीवी पे कहा कि पाकिस्तान के कप्तान फोन मिला रहे चेयरमैन को, वो फोन नहीं उठा रहे। चेयरमैन ने ये बात साबित करने के लिए कि नहीं यार मेरा फोन की बात नहीं है, उन्होंने <laughs> पाकिस्तान के सबसे बेहतरीन सहाफ़ी को बाबर आजम कप्तान की प्राइवेट मैसेजेस भेज दिए, उस सहाफ़ी ने टीवी पे ले आए। तो I would say it has to be कि वर्ल्ड कप के दौरान पीसीबी ने खुद अपने कप्तान के मैसेजेस लीक किए। पीसीबी का बहुत ज़बरदस्त कंट्रोवर्सीज में ट्रैक रिकॉर्ड रहा है, मगर ये मेरी नज़र में टॉप टॉप टेन में होगा।
पीसीबी की अपनी काफ़ी सारी हो सकती हैं आपस में ही नॉमिनेशन, एक एक पीसीबी
वही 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 वही।
पीसीबी की कंट्रोवर्सी पे एक अलग शो करेंगे नेक्स्ट टाइम, क्योंकि उसके लिए हमारे पास अलग कंटेंट है।
की।
अब उसके अलावा और कौन सी कंट्रोवर्सी आपको छोटी मोटी कोई भूली हुई, कोई अंडररेटेड?
बहुत सारी होती है। आपने वो बॉल में जो चिप वाली बात जो आपने की थी वो तो आई थिंक सबसे ज़्यादा पॉपुलर थी और वो होनी भी चाहिए, क्योंकि जिस तरह से इंडिया की बॉलिंग रही थी इस टूर्नामेंट के अंदर, तो ये वाली कंट्रोवर्सी।
हम्म।
नहीं, बॉल चिप वाली तो हमने ना एक उसको अलग कैटेगरी में रखा है, मैं उस पर आऊँगा, मगर मैं आपको दो तीन और बताऊँ, आप बताएं इसमें बड़ी कंट्रोवर्सी क्या थी। एक तो कि अंपायर ने वाइड नहीं दी कि कोहली की सौ हो जाए।
हाँ।
एक के साबिक खिलाड़ी कह रहे थे कि पाकिस्तानी शादाब खान ने अपनी कंकशन फेक की है। आ, इन जी हाँ।
और फिर आज आज वो बॉलिंग कोच भी बन गए।
<laughs> काफी और बिल्कुल बिल्कुल।
अब वो और चार लोगों के बारे में यही बात करने वाला है।
I think अब जब वो बॉलिंग कोच बन गए तो ये मोस्ट क्रिंज मोमेंट में <laughs> आपको नॉमिनेट करना पड़ेगा। मगर बाबर के लीक टेक्स्ट से बड़ी कंट्रोवर्सी कोई थी अलीहा इस टूर्नामेंट में?
मैं क्या मैं वर्ल्ड कप फाइनल में स्टीव स्मिथ जैसा प्लेयर एलबीडब्ल्यू सामने हुआ है और स्टीव स्मिथ रिव्यू नहीं ले रहा।
बिल्कुल बिल्कुल, वो वो नजर आ रहा था कि जसप्रीत बुमराह के हाथ में उसका आईपीएल का कॉन्ट्रैक्ट है कि ब्रो तू रिव्यू लेगा तो ये कट जाएगा तेरा।
नहीं, उससे भी ज़्यादा एक मज़े की कंट्रोवर्सी उससे थोड़ा सा पहले हुई थी जब मिच मार्श आउट होने के बाद विंक करते हुए जा रहा था तो लोगों ने अब ब्रो फिक्स हो गया है, खत्म हो गया मैच, अब नहीं होता आगे। ये तो देखो इसलिए
जी बिल्कुल, बड़ा बल्कि इनफैक्ट दुख हुआ हमें कि हमारे हमें ये साजिश बनाने को नहीं मिली। बट कंट्रोवर्सी से ही रिलेटेड आपने बॉल चिप्स की बात की थी, वो मेरी नज़र में नॉमिनेशन होनी चाहिए बेस्ट थ्योरीज में से। मतलब हसन रजा, पाकिस्तान यही कि देखिए सारे अवार्ड्स जीतता जा रहा है end of tournament. Best theory Hasan Raza ने ये कहा था कि आईसीसी इंडिया को बॉल दे रही है जिसके अंदर चिप डली हुई है, जिसकी वजह से इतनी मूवमेंट हो रही है।
जिसकी ऐप जिसकी ऐप का कंट्रोल जय शाह के पास था।
बिल्कुल, इससे कोई बेहतर थ्योरी थी। एक और थ्योरी थी वही मोदी जी की पनौती, उसके बारे में, वो क्या थ्योरी है?
मोदी जी वाली के बीजेपी 2014 से आई है in rule, last ICC trophy India ने 2013 में जीती है।
बिल्कुल,
तो ये सिर्फ थ्योरी नहीं है मेरे ख्याल में, ये एक प्रूवन फैक्ट है।
नौ साल हो चुके हैं अब तो, कब तक इसको हम थ्योरी कहते रहेंगे।
नौ साल हो चुके हैं।
आ, उसके अलावा आहद, पाकिस्तान की एक और जो थ्योरी आई है कि शाहीन और बाबर का असली में फड्डा चल रहा था। ये हम चाहते तो कंट्रोवर्सी में भी डाल सकते हैं, मगर क्योंकि इतना कम सबूत है हमने थ्योरी में डाला हुआ है।
बस सही बात है आपकी, सबूत कम है लेकिन आ, बातें इतनी ज़्यादा हैं और कुछ चीज़ें दिख भी रही हैं। अब उसके बाद आपको पता है शाहिद अफरीदी ने फिर किस तरह से कि देखो मैंने तो कुछ भी नहीं किया, मेरा तो उसमें कोई हाथ ही नहीं है, मैं मैंने किसी से कोई बात नहीं की, क्या बात नहीं की लेकिन काम पूरा पक्का किया शाहिद अफरीदी।
हाँ, वह शाहिद आफरीदी बातें कही जा रहे थे जो वो बातें काउंट नहीं हो रही थी, मगर वो हर चैनल में भी थे, हर जगह उनका इंटरव्यू आ रहा था। इस वर्ल्ड कप की आप लोग की यादगार चीज़ें, जैसे कि एक कोई स्कीयर है प्रोफेशनल जिन अपना इंस्टा खोला उनको बड़ी गालियां पड़ी हैं। आहद, इसके बारे में थोड़ा बताएं।
अच्छा, ऐसा ना पहली बार नहीं हुआ। आपको पता है कि दुनिया में एक करोड़ स्टीवन स्मिथ है और जब ऑस्ट्रेलिया जीतती है तो वो पता नहीं वो हर किसी को वो कमेंट्स आना शुरू हो जाते हैं।
हाँ।
इसी तरह से एडम जैम्पा को कोई वो एक प्रोफेशनल स्की एथलीट है कोई, उनको क्या किया कि उनके ऊपर जाके इंस्टाग्राम पे जाके गालियाँ लिखना शुरू कर दी। अब वो खुद परेशान है कि मैंने ऐसा क्या कर दिया एक दिन में <laughs> कि मेरे साथ ऐसा कुछ हो रहा है।
मैं मुझे एक चीज़ नहीं समझ आती, मुझे एक चीज़ नहीं समझ आती, ये जो गोरे हैं इनको जाके हिंदी में गालियाँ देते हैं, उनको क्या समझ आएगी?
<laughs>
भाई उनसे तवक्को आते कि वो सीख लें या वो गूगल करेंगे तो कहेंगे अच्छा।
नहीं, जिमी नीशम को समझ आ जाती है इसलिए वो खास तौर पे स्क्रीनशॉट ही वही वाले करके वो पोस्ट करके देखो ये कहा है इन्होंने मुझे। अच्छा, उसके अलावा एक और भी चीज़, अगर आप कल आपने देखी होगी जब ट्रॉफी मिली ऑस्ट्रेलिया को, उन्होंने ड्रेसिंग रूम में सेलिब्रेट किया। मिच मार्श की जो ट्रॉफी वाली एक कंट्रोवर्सी तो वो थी नहीं कहीं से, बट उसको बना दिया गया। देखो ये रिस्पेक्ट नहीं कर रहे इसलिए हम डिजर्व करते थे, ये डिजर्व नहीं करते थे।
देखिए ये मैंने ना मिच मार्श ने हमारे लिए एक बड़ा अच्छा काम किया, क्योंकि आप बाकी मुल्क देखें, इंडिया ने अपनी पूरी इकोनॉमी, अपनी पूरी पॉलिटिक्स, अपना पूरा सब कुछ बदल दिया कि भाई अपने सबसे अच्छे खिलाड़ी लाए, सबसे अच्छी फैसिलिटीज़ दी, सबसे अच्छा स्टेडियम बनाया। पाकिस्तान श्रीलंका जैसे ममालिक हैं कि भाई अगर वर्ल्ड कप जीतते हैं तो उन्होंने कप्तान को वजीर आज़म, सदर सब कुछ बना दिया है। और ममालिक में वर्ल्ड कप जीतना एक once in a life time मौका होता है और उसके बाद मतलब उनकी पूरी ज़िंदगियाँ बदल जाती है। ऑस्ट्रेलिया हर आए दिन <laughs> उठ के वर्ल्ड कप जीत रहा होता है। तो I think Mitch Marsh ने तो हमारे साथ थोड़ी इज्जत दिखाई है कि सिर्फ पैरों के नीचे रखी, वो तो कहीं और भी डाल सकते थे।
<laughs> और मैं असल में इसी तरफ आ रहा था, अगर आपको याद होगा कि फीफा वर्ल्ड कप का जब फाइनल हुआ था तो अर्जेंटीनियन गोलकीपर जो थे एमिलियानो मार्टिनेज, उन्होंने जो ट्रॉफी उन्होंने जो ट्रॉफी के साथ किया, अगर वो ये देख लेते तो उनको तो हार्ट अटैक आ जाना था।
जी हाँ, काफी नाजेबा तरीका से
मेरे ख्याल में इसी वजह से साउथ एशियन फुटबॉल टीम्स इतनी ऊपर नहीं है। वो कहेंगे बॉल को पैर कैसे लगाया।
बहुत सारे बड़े बड़े प्लेयर्स हैं जिन्होंने वर्ल्ड कप अपनी लाइफ में जीता ही नहीं। ये इनका हर बंदा दो दो तीन तीन वर्ल्ड कप जीते हुए इन्होंने।
लाइक मजाक में जीत रहे होते हैं कि यार अगर चलो ये ये
ट्विटर पे भी चार तस्वीर, सॉरी ट्विटर पे भी चार तस्वीरें लगती हैं इनकी, तो तस्वीरें ही पता नहीं कितनी सारी है, वो एक थ्रेड में आती भी नहीं है।
20 वर्ल्ड टाइटल्स ऑस्ट्रेलिया की मेंस और वुमेन्स टीम अब क्रिकेट में जीत चुकी है। मुझे तो पता भी नहीं था कि इतने टूर्नामेंट में इन्होंने जीते कैसे।
और जीत कैसे रहे हैं ये? ये कह रहे हैं कि रात को बैठ के कॉल ऑफ ड्यूटी खेल रहे हैं, चाय पी रहे हैं, बातें कर रहे हैं, लूडो खेल रहे हैं और अगले दिन मैच जीत गए फाइनल।
वार्नर तमिल मूवीज देख रहा होता है, वार्नर तमिल मूवीज देख रहा होता है, टिकटॉक डांस कर रहा होता है।
जो जिस टीम का ये वाला हाल हो, आप मुझे बताएं कि कोई इसको फाइनल में हरा सकता है?
इसका बल्कि मेरे ख्याल में कि या तो क्रिकेट की बेहतरी के लिए ऑस्ट्रेलिया को निकाल दिया चाहिए बैनुल अक़वामी गेम से, या ये वर्ल्ड कप शर्ल्ड कप क्यों खेलते हैं हम लोग। <laughs> यार ये तो मतलब सीधा आप ट्रॉफी ऑस्ट्रेलिया को मेल करते हैं, उनसे कहें बस आपको आने की भी जरूरत नहीं।
ये डोमिनेट करके भी जीत जाते हैं, ये बिल्कुल बाहर होते हैं तब भी जीत जाते हैं।
हाँ,
तो अब इसका क्या सोल्यूशन ही समझ में नहीं आ रहा कि इसका इसका कुछ करना पड़ेगा। हम मुझे लग रहा है कि बीसीसीआई को और पीसीबी को अब मिलके ही कुछ करना पड़ेगा।
इसका इसका मेरे ख्याल में ये सोल्यूशन और कोई नहीं है, ऑस्ट्रेलिया को बैन करें <laughs> और, और आगे चले अपनी ज़िंदगी के साथ, वरना ये हर दफ़ा यही करते रहेंगे। आ, मगर ये था 2023 के वर्ल्ड कप का तबसरा, 2023 के वर्ल्ड कप का रिकैप। जैसा कि हमने आपसे वादा किया है कि पाकिस्तान क्रिकेट ने इतनी सारे <laughs> कंटेंट दिया हुआ है कि हमारे पास अगली तीन चार एपिसोड सिर्फ उसी पे लग जाएगा। मगर this was our journey through the World Cup, हमें बहुत मज़ा आया। फाइनली uh, जाने से पहले पहले क्रिंज, हार्ट ब्रेक, ये सब कुछ हमने कर लिया है। Best moment of the World Cup आप दोनों हमें अपनी बताते जाए, uh, क्या थी? आज आपसे शुरू करें।
मेरी मेरी तो मैक्सवेल की इनिंग्स थी
मैक्सवेल की इनिंग्स अफगानिस्तान के खिलाफ।
अफगानिस्तान के अगेंस्ट, उससे बेहतरीन मोमेंट। हम चैंपियन की बात कर रहे हैं, अब ये चैंपियंस से, और अगर आप वो मोमेंट याद करें, वो वहाँ पे अगर वो हार जाते नाइन्टी वन फॉर सेवन, वो बाहर हो सकते थे और वो वहाँ से वो वर्ल्ड कप जीत गए, two hundred and one not out.
अरे आपका बेस्ट मोमेंट क्या था?
इंडिया का हारना।
<laughs> फेयर फेयर फेयर।
मैंने पहले भी कहा था आपको कि वर्ल्ड कप से तो बाहर हो गए, लेकिन कंटेंट आपको एंड तक मिलेगा।
बिल्कुल बिल्कुल, कंटेंट का वर्ल्ड कप पाकिस्तान कभी नहीं हारेगा और इसीलिए हम भी आपके पास आते रहेंगे। We are backbenchers. हमारे शो को ऑनलाइन फॉलो कीजिए, you will be able to catch up all the latest clips on our channels as well. और उसके अलावा आपकी कोई कमेंट्स हैं उनको ज़रूर वहाँ डालिएगा, हम उसको प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। uh, इस हफ्ते के लिए that's enough content. Pakistan cricket आपको ज़बरदस्त कंटेंट देता रहेगा और हमारी कोशिश होगी कि आपको भी दिखाते रहें। Ahad, Ariha, thank you so much for joining us. That's all for Backbenchers this week. Tune in next week when we return.